नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत करता हूँ इस वीडियो मुझे आप सभी स्टूडेंट के साथ कुछ न्यूज और अपडेट्स शेयर करने है नीट 2019 के रिजल के बाद काउंसलिंग जो है जल जल सुरू होने वाली है और आप सभी स्टूडेंट स्टेट कोटा के मेरिट लिस्ट के लिए इंतजार कर रहे हो एक स्टेट कोटा का मेरिट लिस्ट अब अब अबलेबल हो गया है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ इस वीडियो में तो यहाँ पर जो स्टेट है वो आंदरपदेश का स्टेट है और यहाँ पर हम देख लेते हैं कि इस स्टेट में मेरिट लिस्ट कहाँ पर अबलेबल है कौन सी डीटेल आपको यहाँ पर मिलेगी तो ओफिसल वेबसाइट पर जाएए ntruhs.ap.nic.in या आंदरपदेश के state के counseling के लिए official website है counseling के regarding पूरी detail आपको यहाँ पर मिलेगी इस वीडियो में हम आंदरपदेश पर focus करेंगे लेकिन जैसे जैसे दुसरे state के merit list available होंगे वो भी मैं आपके साथ share करूँगा जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं list of candidates who appear from पूर्पदेश state for need usage 2019 तो यहाँ पर आपको merit list available हो जाएगी इसे download कर लिजिए और आपको पता चलेगा कि आपके state में आपकी approximate rank कितनी है ध्यान रखे यह जो है provisinary merit list है इसके बाद document verification होगा वहाँ पर सब checking होगा और इसके बाद final merit list release होगा final merit list में काफी सारे changes होंगे काफी सारे student जो 2 मिसल नहीं है उनके नाम नहीं होंगे final merit list में और उसके हिसाब से थोड़े changes हो सकते हैं यहाँ पर आपके state के rank दिये गया है role number दिया गया है नीट के marks दिये गये है percentile भी score निकाला गया है अगर आप चेक करना चाहें कि अंदरबेदिस के state में आपका rank कितना है तो website पर जाएए पूरी detail आपको वहाँ पर मिल जाएगी तो इतना सा information मुझे आपके साथ share करना था अगर आपको यह video पसंद आया हो और ऐसे ही video और देखना चाहते हैं तो नीचे जो like का button है जो subscribe का button है उन्हें दवाना मत दूँए धन्यवाद